नमस्कार आज तक 24 न्यूज में आपका स्वागत है आपके साथ में हूँ आर्ती गेलोत आईए रूख करते हैं खास ख़बर की वार्ट अंजड दुरगटना के शिकार पीडित को अंजड अस्पताल में अमूलेंस नहीं होनी के कारण परिवार को प्राइवेट वाहन से बढ़वानी ले जानी के लिए मजबूर होना पड़ा नगर अंजड के अंदर आज मोटर साइकल से गिनने से घायल महिला को इलाज के लिए सिवल अस्पताल लाया गया जिसको सेर पर चोट होनी के कारण प्रात्मिक उप्चार के बाद डॉक्टर आजईय पिपलिया के दुआरा बढ़वानी रेफर के अगया है सिवल अस्पताल अंजड में अंबुलेंस नहीं होनी के कारण आये दिन गरीब मरीजों के परिजोनों को अपने मरीजों को ले जाने के लिए नीजिवाहन बुलाना पड़ते हैं आज भी ऐसा ही वाक्या हुआ दुरगटना में घायल पिडित को अंबुलेंस नहीं मिलने के कारण 108 पर फोन लगाया गया एंबुलेंस नहीं आई काफी देर तक इंतजार करने पर परिवार के लोगों ने नीजिवान से दुरगटना में घायल पिडित को बड़वानी अस्पतार ले जाने के लिए मजबूर होना पड़ा इस संबंद में डॉक्टर आ जाया पिपलिया से पूछा तो उन्होंने कहा कि पिछले कई महिनों से हम मरीजों को 108 एंबुलेंस के दुआरा ही बढ़वानी बेशते हैं कई बार 108 एंबुलेंस आने में काफी वक्त लगता है ऐसे में परिजोनों का धेर ये तूटने लगता है और परिजन डॉक्टर से बाद विवाद करने लगते हैं और ऐसे में कई बार डॉक्टरों को मजबूरन पुलिस का सहारा लेना पड़ता है बार बार मांग करने के बाद भी प्रिसादत अंजड सिविल अस्पिताल का दर्जा देनी के बाद भी एंबुलेंस नहीं दे पाई है तो एंबुलेंस पूर्व में थी उसे भी यहां से ठीकरी भेज दिया गया है इस कारण से सिविल अस्पिताल अंजड में परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है जनता ने मांग कि है कि शीग रही सिविल अस्पिताल अंजड को एंबुलेंस दी पर जब पॉल के रहा है तो उनके द्वारा पैतालिस मिनिट से एक गंटे के समय बताया है कि इंबुलेंस अभी आसपास उपना पर नहीं है तो इसके बाद मरीजों को जब अपने साधन से जाना पड़ा तो उनके द्वारा हंगामा के रहा है इस वज़ए से पुलीस बाल प्राविट गाड़ी लेका जाओ कोई सरकारी गाड़ी नहीं है अब बुलेंस नहीं मिलने के खारण आप अपने गाड़ी से जो है परिज को ले जा रहे है तो जिसे मरीजों को और पीडी तो को कोई भी कठी नाए का सामना ना करना पड़े फिलाल खबरों में इतना ही आगे की तमाम चानकरी के लिए बने रहे हमारे साथ और चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूले